Power BI का सबसे बेहतरीन फंक्शन जो मुझे बहुत पसंद है वो है Include और Exclude Options. यानी कि एक प्लॉट की विजुअल्स को देखते हुए आप अपनी मर्जी से डिफरेंट पैरामीटर्स को आपस में कंपेयर कर सकते हैं। सीखना चाहते हैं? चलें दिखाता हूं आपको। ये स्क्रीन आपके सामने, मैंने यहाँ पे ज़ीरो एट नंबर प्लॉट ऐड किया और इसको मैं बोलता हूँ Include Exclude. अब मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। Now what I want to do is मैं यहाँ पे अपना प्लॉट बनाना चाहता हूँ। मैं कोई भी एक प्लॉट बना लेता हूँ और यहाँ पे मैं प्रेफर करूँगा for example this kind of bar chart. अब मैंने इस बार चार्ट को इस तरीके से मैंने व्यू कर लिया and what I want to do now is मैं अपना डेटा यहाँ पे लेके आता हूँ। तो मैं डायमंड के डेटा के ऊपर ये प्लॉट बनाऊंगा सबसे पहले तो। तो मैं यहाँ पे एक्स एक्सिस पे क्लैरिटी को ऐड कर देता हूँ, तो मेरे पास क्लैरिटी आ गई है एंड मैं वाई एक्सिस पे प्राइसेस को ऐड कर देता हूँ, समथिंग लाइक दिस। तो ये मेरे पास प्राइसेस आ गई हैं and then I can also add the colour at for example legend. तो ये मेरे पास इस तरीके से कलर्स आ गए हैं। और अगर आप इस प्लॉट को गौर से देखें तो इस तरह के काफ़ी प्लॉट्स आपके सामने बड़ी, अ, बड़ी मतलब मैं क्या कहना चाहूँगा यहाँ पे, अ, डेटा एनालिसिस करते वक्त बड़ी दफ़ा, बड़ी मर्तबा, बहुत ज़्यादा दफ़ा गुजरे होंगे। तो अब देखते हैं कि ये बहुत ज़्यादा दफ़ा प्लॉट को हम किस तरीके से कंपेयर कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ किसी एक जगह पे और अगर आप देखें तो टूल टिप के अंदर इसका कलर जो मेरे पास आ रहा है एस एल वन आ रहा है और कलर का, अ, क्लैरिटी एस एल वन आ रही है और कलर मेरे पास एच आ रहा है। चलें मैं क्लैरिटी की बजाय ना यहाँ पे क्लैरिटी की बजाय पे मैं कट, कट यहाँ पे रख लेता हूँ, सो इट्स मोर सिंपल। अब आप देखें कि यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि इस पर्पल को, यानी कि आइडियल कट के इस पर्पल को मैं कंपेयर करना चाहता हूँ वेरी गुड के फॉर एग्जांपल इस पर्पल के साथ। तो मैं कंट्रोल को दबा के रखूंगा, कंट्रोल को दबाने के बाद इन दोनों को सिलेक्ट कर लूंगा। जैसे मैंने सेलेक्ट किया, मैं राइट क्लिक करता हूँ, राइट क्लिक करने के बाद मैं इनको Include कर देता हूँ। मैं जैसे Include करता हूँ you will see कि आपके पास इन दोनों का कंपैरिजन आ जाएगा, समथिंग लाइक दिस। और ये कंपैरिजन आपको दिखाता है कि ये सिर्फ और सिर्फ आप आइडियल और वेरी गुड के जिन चीज़ों की प्राइसेस को देख रहे हैं, that is colour and clarity. So very good and ideal का यहाँ पे आप कलर देख रहे हैं कौन सा है, आई कलर है, आई यानी कि कलर की जो कैटेगरी है, and then you have very good and ideal. अब आप चाहते हैं कि यार ये तो ठीक है लेकिन हम इस पे और भी काम करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आइडियल कट के एच कलर, दूसरे के एच कलर, तीसरे के एच कलर, चौथे का और पांचवा का एच कलर, मैं इनको सिर्फ कंपेयर करना चाहता हूं। आप कहीं पे भी सिलेक्शन के बाद Include पे क्लिक करें। एक बात याद रखिएगा, आपने कंट्रोल पे क्लिक करके इन सभी को सिलेक्ट करना है, समथिंग लाइक दिस। कंट्रोल का बटन दबाई रखना है और क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना है, राइट क्लिक करके Include करेंगे and now you can see the comparison between these all things. तो आप एक ही एच कलर की कैटेगरी को इस तरीके से देख सकते हैं। एक और तरीका कार है, अगर आप चाहते हैं कि सब कुछ ठीक है लेकिन मैं ये पर्पल कलर के जो, सॉरी ये जो ब्लूइश पर्पल टाइप कलर है, मैं इसको यहाँ से जो जी कलर कैटेगरी है उसको मैं exclude करना चाहता हूँ, include नहीं, मैं चाहता हूँ कि मेरा प्लॉट इसके बिना नजर आए, तो आप राइट क्लिक करेंगे और exclude पे क्लिक कर देंगे and now you will see कि आपके पास ये प्लॉट उसके बगैर आ गया और यहाँ से वो प्लॉट जो है वो निकल भी गया है। So now you have two to four and two six colours, two to four and two six colour. मैं जैसे कंट्रोल जी दबाता हूँ, you will see two to four to six and seven colours. So this is how you can actually exclude और include anything from your plot. अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ मुझे एक इसी डेटा के बारे में, आइडियल के बारे में और प्रीमियम के बारे में ही पता करना है, बाकियों के बारे में नहीं, तो आप कंट्रोल प्रेस करके इनको क्लिक करेंगे एंड then include करेंगे and this is how you can actually see that. और अगर आप गौर करें जो भी काम यहाँ पे हो रहा है that is actually you are using a filter option of Power BI, लेकिन ड्रैग एंड ड्रॉप के बेस में। ये वही फिल्टर ऑप्शन है जो आपने पहले भी यूज़ किया होगा इनसाइड, uh, uh, एक्सेल, ठीक है। So this is how you can actually use include and exclude option from your colour. और एक और काम भी कर सकते हैं, आप यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं डिफरेंट चीज़ों को। फॉर एग्जांपल मैंने सिर्फ इस कलर को सिलेक्ट किया, ये वाला, तो मैं यहाँ पे राइट क्लिक करके include कर दूंगा और exclude कर दूंगा, यानी कि इस कलर को जैसे आप प्लॉटली या डिफरेंट किस्म के dashboards के अंदर सेलेक्ट करते हैं। ऑन दी अदर साइड मैं राइट क्लिक करने के बाद इसको शो एज टेबल भी कर सकता हूँ, show data point as table भी कर सकता हूँ और न्यू कैलकुलेशन भी कर सकता हूँ, and then I can also analyse the data. Let's see, मैं राइट क्लिक करता हूँ, यहाँ पे एनालाइज पे क्लिक करता हूँ, find where the distribution is different, मैं इस पे क्लिक करता हूँ, then you will see a different kind of popup will come up और जाहिर बात है ये इस रिजल्ट को रैंक करेगा और उसकी बेस पे देखेगा। Here are the filters that can cause the distribution sum of price by cut to change the most. So this is how you can see the distribution of plot. यहाँ पे भी देख सकते हैं और यहाँ पे भी देख सकते हैं। तो आप अगर इसको पढ़ेंगे then you will see different kind of proportions कि कौन सी चीज़ कहाँ पे जाके डिस्ट्रीब्यूशन को कैसे इंपैक्ट कर रही है, और ये एनालिसिस ऑटोमेटिक हो रहा है, you can actually view that. On the other side अगर आप इस पूरे प्लॉट पे राइट क्लिक करें then you can also click on summarise और आपके पास इसका पूरा नैरेटिव जो है ये नीचे आ जाएगा। Ideal in colour G map up 8.57 of the sum pri-, sum of the price, यानी कि 8.57 जो है वो आइडियल का टोटल प्राइस का सम है। So this is how you can actually include और exclude एनीथिंग। यहाँ तक आपको समझ आ गई होगी, दैट्स ग्रेट। आपको पता है कि आपने लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना है, लाइक ज़रूर कर दिया करें, it helps us a lot. क्यों? क्योंकि अगर आपके पास ये टोटली फ्री में ये कोर्सेज आ रहे हैं, दैट मीन्स कि आप अगर एक लाइक कर देंगे और नीचे कमेंट कर देंगे कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा, that will help us. See you in the next one.